नमस्कार साथियों, न्यूज क्लिक के डेली राउंडअप में हम आपका स्वागत करते हैं। सबसे पहले आज की मुख्य खबरें। देश में कोरोना के 11,000 के करीब नए मामले, 2003 लोगों की मौत। भारत चीन हिंसक झड़प में 20 भारतीय सैनिकों की मौत। कोविड 19 महाराष्ट्र की भीड़भाड़ वाली जेलों में हालात दयनीय। तो सबसे पहले शुरुआत कोरोना के अपडेट से। स्वास्थ्य मंत्रालय के आंकड़ों के मुताबिक बीते 24 घंटों में कोरोना के 10,974 नए मामले दर्ज किए गए हैं। 2003 मरीजों की मौत हो चुकी है और 6,922 मरीजों को ठीक किया जा चुका है। अभी तक मरने वालों की संख्या प्रतिदिन सैकड़ों में आती थी, लेकिन महाराष्ट्र, दिल्ली और कुछ दूसरे राज्यों में क्रोनिक बीमारी यानी कि गंभीर बीमारी से जुड़ी मौतों की संख्या को अपडेट किया गया और इसीलिए संख्या में अचानक से हजार की बढ़ोतरी हो गई। देश भर में अब कोरोना वायरस से संक्रमित मरीजों की संख्या कुल तीन लाख चौवन हजार पैंसठ हो गई है, जिसमें से बावन दशमलव आठ जीरो फीसदी यानी एक लाख छियासी हजार नौ सौ पैंतीस मरीजों को ठीक किया जा चुका है। कोरोना संक्रमण की वजह से अभी तक कुल ग्यारह हजार नौ सौ तीन मरीजों की मौत भी हो चुकी है। सक्रिय मामले यानी कि एक्टिव केसेस यानी कि वे लोग जो अस्पतालों में किसी न किसी स्तर पर कोरोना का इलाज करा रहे हैं, उनकी संख्या बढ़ करके एक लाख पचपन हजार दो सौ सत्ताईस हो गई है। नोवेल कोरोना वायरस का पता लगाने के लिए निरंतर जांच क्षमता बढ़ाई जा रही है। अब देश में प्रतिदिन जांच क्षमता 3 लाख की जा रही है। Indian Council of Medical Research के द्वारा जारी आंकड़ों के मुताबिक अभी तक कुल साठ लाख चौरासी हजार दो सौ छप्पन सैंपल की जांच की गई है, जिनमें से एक लाख तिरसठ हजार एक सौ सत्तासी सैंपल की जांच बीते 24 घंटों में हुई है। अब चलते हैं सबसे बड़ी खबर पर, भारत चीन सीमा तनाव पर। Ladhakh के उत्तर पूर्व में मौजूद गलवान घाटी से आने वाली तनाव की खबरें अब हिंसक झड़पों में बदल चुकी हैं। यहीं से भारत और चीन के बीच मौजूद विवादित लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल की सीमा रेखा गुजरती है। इस बार इसकी जानकारी किन्हीं सूत्रों से नहीं मिली है, बल्कि रक्षा मंत्रालय ने अपने आधिकारिक बयान के जरिए दी है। बयान में कहा है कि भारत और चीन की सेना गलवान इलाकों से पीछे हट गई है। 15-16 जून की रात यहीं पर दोनों देशों के सैनिकों के बीच झड़प हुई थी। झड़प और गतिरोध वाले इलाके में ड्यूटी के दौरान 17 भारतीय सैनिक गंभीर रूप से जख्मी हो गए थे। 0 डिग्री से भी नीचे तापमान और बेहद ऊंचाई वाले इस इलाके में गंभीर रूप से जख्मी इन 17 सैनिकों की मौत हो गई है। यहां कुल 20 भारतीय सैनिकों की मौत हो गई है। भारतीय सेना देश की अखंडता और संप्रभुता की रक्षा करने के लिए प्रतिबद्ध है। भारतीय मीडिया में 43 चीनी सैनिकों के नुकसान की बात की जा रही है।
लेकिन अभी तक इस पर चीनी सेना की तरफ से कोई बयान नहीं आया है। अभी तक चीनी सेना ने इसकी कोई पुष्टि नहीं की है। अभी तक इस संबंध में कोई आधिकारिक बयान नहीं आया है। चीन की सरकारी समाचार एजेंसी सिन्हुआ के मुताबिक पीपल्स लिबरेशन आर्मी के पश्चिमी थिएटर कमांड के प्रवक्ता चांग सुइली का बयान पीएलए के आधिकारिक वीबो अकाउंट पर पोस्ट किया गया है। इस बयान में चांग ने कहा है कि भारत सख्ती से अपने सैनिकों को रोके और विवाद खत्म करने के लिए संवाद के सही तरीके पर आगे बढ़े। चांग ने कहा है कि भारतीय सैनिकों ने अपने वादे का उल्लंघन किया और एक बार फिर से एलएसी पार किए, यानी कि लाइन ऑफ एक्चुअल कंट्रोल को पार किया, जानबूझकर चीनी बलों को उकसाया और उन पर हमला किया। इससे दोनों पक्षों में आमने सामने झड़प हुई और यही हताहत की वजह बनी। मैं मांग करता हूं कि भारत अपने सैनिकों को सख्ती से रोके और बातचीत के जरिए विवाद को सुलझाए। इस घटना से दोनों देशों के आधिकारिक बयान से एक हिस्सा यह साफ तौर पर निकलकर आ रहा है कि यह लोकल स्तर पर हुई हिंसक झड़प है, स्थानीय स्तर की घटना है। कई जानकार भी ऐसी बातें कर रहे हैं, इसे रोकना चाहिए। लेकिन इस मामले पर शुरुआत से पूरी सक्रियता के साथ लिख रहे रक्षा मामलों के जानकार पत्रकार अजय शुक्ला का कहना है कि चीनी सैनिक बहुत बड़ी संख्या पर सीमा पर मौजूद हैं, पूरी तैयारी के साथ मौजूद हैं। यह तैयारी बताती है कि यह स्थानीय स्तर की झड़प नहीं थी। इसका इशारा चीन सरकार का सेंट्रल कमांड और पॉलिटिकल अथॉरिटी की तरफ से हो रहा था। ठीक ऐसी ही बात former general officer commanding in chief of the Indian Army Northern Command के लेफ्टिनेंट जनरल दीपेंद्र सिंह हुड्डा भी कह रहे हैं। हुड्डा का कहना है कि चीनी सेना एक दो किलोमीटर की जमीन हथियाने नहीं आई है। इसका मकसद दूसरा है, इसकी शर्तें दूसरी हो सकती हैं, इस पर ध्यान देने की जरूरत है और सरकार को इसे बताना चाहिए। मुख्य विपक्षी पार्टी कांग्रेस के नेता राहुल गांधी ने ट्वीट कर कहा, सेना के जिन अधिकारी और जवानों ने हमारे देश के लिए अपनी जानें गंवा दी हैं, उनके लिए मैं कितना दुखी हूं, ये शब्दों में बयां नहीं किया जा सकता। उनके सभी प्रियजनों के प्रति मैं अपनी संवेदना जाहिर करता हूं। इस मुश्किल वक्त में हम सब उनके साथ हैं। अब चलते हैं महाराष्ट्र की तरफ। 9 मई 2020 को नवी मुंबई की तलोजा सेंट्रल में तिरपन वर्षीय एक विचाराधीन कैदी को मुंबई के जेजे अस्पताल में भर्ती कराया गया था। कैदी मधुमेह बीमारी यानी कि शुगर की बीमारी से पीड़ित था, जो उच्च रक्त शर्करा के कारण होने वाली बीमारी है, यानी कि शर्करा की अधिकता से होने वाली बीमारी है। उसी दिन उनकी मृत्यु हो गई थी। मरने के बाद जब उनकी कोविड नाइन्टीन जांच की गई तो वो पॉजिटिव निकले।
तकरीबन तीन हफ़्ते बाद 27 मई को एक 33 वर्षीय कैदी ने उसी जेल के अस्पताल के अंदर फांसी लगा ली। उनकी मृत्यु के बाद जेल अधिकारियों ने उनके स्वैब की जाँच की तो पता चला कि वे भी कोविड 19 से ग्रस्त थे। भारतीय चिकित्सा अनुसंधान परिषद की जेल के कैदियों के लिए गाइडलाइन है कि पॉजिटिव केस पाए जाने के बाद गैर लक्षण वाले कैदियों की, यानी कि जिनके सिम्टम नहीं दिख रहे हैं, जो ठीक ठाक हैं, उनकी भी जाँच कराना ज़रूरी है। जबकि महाराष्ट्र के तलोजा जेल में केवल उन्हीं लोगों की कोरोना वायरस से जाँच हो रही है जो कोरोना से पीड़ित होकर मर चुके हैं। विवादित भीमा कोरेगांव और एल्गर परिषद मामलों में गिरफ़्तार किए गए मानव अधिकार कार्यकर्ताओं, वकीलों और विद्वानों को इसी तलोजा जेल में कैद किया गया है। उनमें Anand Teltumbde, सुरेंद्र गाडलिंग, वरवर राव, महेश राउत, अरुण फरेरा, Gautam Navalakha, सुधीर धवले, रोना विल्सन और वर्नेन गोंजालेस के नाम शामिल हैं। महाराष्ट्र के भीतर 24,030 कैदियों की आधिकारिक क्षमता वाली 60 जेलें हैं। मार्च 2020 तक राज्य में कुल छत्तीस हज़ार इकसठ कैदी थे, जो कि आदर्श संख्या का 150 प्रतिशत है। कहने का मतलब ये है कि छत्तीस हज़ार इकसठ कैदी मार्च में महाराष्ट्र की जेलों में थे और ये बहुत अधिक है, शायद 150 प्रतिशत अधिक है। कोरोना वायरस के प्रसार के लिए ये भीड़ भाड़ वाली जेलें इसलिए बहुत अधिक उपजाऊ ज़मीन की तरह काम कर रही हैं और इस पर राज्य सरकारों को ज़रूर ध्यान देने की ज़रूरत है। भारत कोरोना के मामले में अभी दुनिया में चौथे पायदान पर मौजूद है, जहाँ कोरोना मामलों की संख्या इतनी तेज़ी से बढ़ रही है, वहीं टेस्टिंग की जो दर है वो बहुत धीमी है, या ये कह लीजिए कि जिस तरह से टेस्टिंग हो रही है वो उसमें इजाफा तो हो रहा है, लेकिन अभी भी इस तरह से टेस्टिंग नहीं हो रही है जिसकी ज़रूरत है। और साथ में अस्पताल में मरीज भी भरते जा रहे हैं, यानी कि अस्पतालों की संख्या भी, अस्पतालों की क्षमता भी कम होती जा रही है। न्यूज़ क्लिक के editor in chief Prabir Purkayastha Bharat की मौजूदा स्थिति को बयां कर रहे हैं। सुनिए इसका हिस्सा।
आंकड़ों के बात आप दिखाई दिखाई है कि टेस्ट की संख्या कम हुई है और जो जून में जो टेस्ट है वो मई से कम है। ये बड़ी आश्चर्य की बात है जब जानते हैं हम कि बीमारी बढ़ रही है और यही चीज ऑल्सो हमें देखने को मिलती है जब देखते हैं आंकड़े जो श्मशान घाट से आ रहे हैं, बेरियल ग्राउंड से आ रहे हैं, वहां से जब सेमेट्री से आ रहे हैं, इनकी अगर तस्वीर, उनकी फिगर देखें तो वो फिगर दिल्ली सरकार के मृतकों से मिल नहीं रहा है और काफी ज्यादा है। तो इससे लगता है कि दिल्ली गवर्नमेंट इस वक्त थोड़ा सा फिगर्स को मरम्मत करने में लगी हुई है, न कि एक्चुअल पेशेंट्स की देखभाल करना और कैसे इसको कंट्रोल किया जाए इसके बारे में सोचना। अब जो है कह रहे हैं कि टेस्ट बढ़ाएंगे, पर उसके साथ साथ ये नहीं कह रहे हैं किस रफ्तार से बढ़ाएंगे, कितने टेस्ट होंगे। और ये लार्जर फेलियर है भारत सरकार की, वो टेस्ट जिस रफ्तार से बढ़नी चाहिए थी उस रफ्तार से टेस्ट बढ़ी नहीं। हमको जो देखने को मिल रहा है अभी भी टेस्टिंग, आप देखिए पिछले 24 घंटे में एक लाख चौवन, चौवन, चौवन हजार या एक लाख पचपन हजार के लगभग हमने टेस्ट किए हैं, जबकि नए केसेस हमारे ग्यारह हजार के लगभग है। और ये जब जो आपको कहा कि तीसरे नंबर पे हम इस वक्त हैं, कितने नए इन्फेक्टेड हो रहे हैं, तो इस पे टेस्ट की रफ्तार काफी बढ़नी चाहिए। हर बार हम कहते आए हैं कि टेस्ट की रफ्तार बढ़नी चाहिए, ये एकदम जो है बहुत ही धीमे गति से बढ़ रहा है। इस वक्त number of test to number of infected cases, ये एक्चुअली आंकड़े जो है अच्छा नहीं है, खासतौर से उन प्रांतों में जहां पर कोविड नाइन्टीन की काफी केसेस है। केंद्रीय सरकार इस पे जोर ना देके वो अपने सिर्फ जो है बातचीत करने में लगे हुए हैं कि दूसरे सरकार कैसे ठीक नहीं काम कर रही है। आज तो अमित शाह ने कहा कि हमें एक साथ मिलकर काम करना चाहिए। अमित शाह एक हफ्ते पहले कह रहे थे ऑपोजिशन क्या किया, हमने तो ठीक काम नहीं किया, ठीक है हमारी कमजोरी रही है, पर दूसरों ने क्या किया है, इस ये बातें चल रही थी। इस वक्त जो चीजें साफ है कि लॉकडाउन की इम्प्लीमेंटेशन बिल्कुल गलत रहा। लॉकडाउन तब किया था जब सिर्फ 600 केसेस थे, अब जब सचमुच केसेस की मात्रा काफी बढ़ी है, अब लॉकडाउन हथियार के रूप में हमारा टूल से निकल गया है। ब्रह्मास्त्र पहले आपने छोड़ दिया, जब आपको छोड़ना चाहिए था उसकी तैयारी करनी चाहिए थी, और अगर लॉकडाउन आपने किया भी था तब कम से कम जो आपको वक्त मिला था उस पर अस्पताल के सुधारने की जरूरत थी, वो आपने किया नहीं। आज हर चीज आपके सामने साफ है कि सरकार की व्यर्थता इस पर बहुत बड़ी एक भूमिका निभाई, भूमिका रही है। और इसके साथ साथ इकोनॉमी में आप कितना भी चून काम कर ले फिगर्स को, वो साफ है कि इस वक्त हमारा फिगर, जीडीपी की फिगर जो पिछले साल से कम होने वाला है। We are looking at an absolute reduction of production. उत्पादन में पूरी तरह से पिछले साल से हमारी गिरावट आने वाली है और इसका जो आर्थिक असर पड़ेगा बहुत बड़ा पड़े, पड़ेगा, और वो भी पड़ेगा उन लोगों पे जो सबसे नाजुक स्थिति में है, जिसकी इकोनॉमिक अपने आर्थिक स्थिति सबसे खराब है, उन पर बहुत ही मार पड़ने वाली है इस कोविड 19 की महामारी से, और सरकार उसमें भी कोई कदम इस वक्त अभी तक नहीं उठा रही है कि ताकि उनको कम से कम कुछ सहूलियत हो। सिर्फ मनरेगा की आंकड़े थोड़ी सी बढ़ी है, ये भी अच्छी बात है कि चलो कम से कम ये तो हुई है, पर इससे अर्बन एरियाज में कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है। इसलिए अर्बन मनरेगा को भी बड़ा इम्प्लीमेंट करने की जरूरत है ताकि लोगों के पास कुछ पैसे मिले, डायरेक्ट कैश ट्रांसफर की जरूरत है, और उसके साथ साथ जो अहम चीज है महामारी के लड़ने के लिए इस वक्त टेस्ट करें आप, उसको टेस्ट करके उसको आइसोलेट करें, जो बीमार है अस्पताल में ले जाए और अस्पताल को स्ट्रेंथन करे ताकि वो ट्रीट कर सके उन लोगों को। जो केरल में जो कहा, केरल की हेल्थ मिनिस्टर ने जो दो चंद दिन पहले इंडियन एक्सप्रेस में कहा कि हमारा सिर्फ ये नहीं है कि टेस्ट, टेस्ट के साथ हमें ट्रीट करने की जरूरत है, उनको आइसोलेट करने की जरूरत है। ये जो चीजें हम नहीं करेंगे तब तक हम इस महामारी पे अपना आ, क्या क्या कहते हैं महामारी पे महामारी पे काबू नहीं हो पाएंगे। तो इसीलिए हमारी ये चीजें इस वक्त अहम अहमियत रखती है।
ये थी देश की तमाम बड़ी खबरें। हमारी खबरों को पढ़ने के लिए न्यूज़ क्लिक के वेबसाइट, न्यूज़ क्लिक के फेसबुक और न्यूज़ क्लिक के ट्विटर अकाउंट पर आप जाकर हमारी खबरों को देख सकते हैं। हमारे वीडियो को देखने के लिए आप न्यूज़ क्लिक के यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। शुक्रिया, आप देखते रहिए न्यूज़ क्लिक।